गुड आफ्टरनून सभी को। कैसे हो? और दो दिन आपकी क्लास नहीं हो पाई यार। वायरल बुखार हो गया। और परसों और कल तो बड़ी ही विकट परिस्थिति थी। गुड आफ्टरनून गुड आफ्टरनून तो कैसे हैं आप सभी लोग? ओम नमः शिवाय। गुड आफ्टरनून पिताजी तो ठीक हैं अंकेला जी। आ, इस बार आपके सर की तबीयत खराब हो गई। अरे ऐसे कैसे? मैं ऐसे नहीं है। मैं आप लोगों का आपका कोर्स कंप्लीट जब तक नहीं होगा ना मैं पीछे नहीं छोड़ता। और हाँ कल हमारा करंट अफेयर्स का होगा। अब ये बताओ मेरे को कल आपको करंट अफेयर्स कौन से करने हैं? एक ही टाइप के कराऊँगा नेशनल करने हैं या बिहार से संबंधित करने हैं? क्योंकि बिहार से संबंधित आपके पेपर में बीपीएससी में ज़्यादा पूछे जाते हैं। <clears throat> गुड आफ्टरनून बिहार से संबंधित करंट अफेयर्स करने हैं कल या राष्ट्रीय स्तर के करने हैं? ठीक है? एक तो मैं तुम्हारे लेक्चर की ना सबकी नंबरिंग करूँगा। तो कल बिहार से रिलेटेड करंट अफेयर्स होंगे, ठीक है? आज का जो है हमारा, देखो, <clears throat> बिहार में जब अभी हम मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ रहे थे, ठीक है? हमारा टॉपिक क्या चल रहा था? आ, अरे आधुनिक भारत, ये टॉपिक चल रहा था, मॉडर्न इंडिया। और मॉडर्न इंडिया में अभी तक हमने क्या पढ़ा था कि भारत में यूरोपीय लोगों यूरोपीय लोगों का आगमन, ठीक है, I N D I A, India की स्पेलिंग गलत लिख दी, बेवकूफ जीवेश, ओके, मॉडर्न इंडिया। चलो कोशिश करूँगा कि दोनों प्रकार के बच्चे को ये रहे। अब जब यूरोपियन कंपनी भारत में आई, अब वो भारत की तो थी नहीं, उन्होंने भारत का क्या शुरू करा, शोषण शुरू करा, दमन शुरू करा। आपको लास्ट क्लास में मैंने आपको इलाहाबाद संधि के बारे में बताया था जो 1765 में हुई थी, बताया था ना इलाहाबाद संधि।
अब निर्माण एक में अभी वाली क्लास शो नहीं हो रही। और अच्छा ये सारे आप पाँच अगर पाँच जुलाई वाले बैच बैच के हो सारे? सारे पाँच जुलाई वाले बैच के हो? कोई बीस जून वाले बैच का नहीं है क्या? एक सेकंड मैं जरा पता कर लेता हूँ। देखो इसके बारे में मेरे को एक मिनट सर, वो तो फिर उन बच्चों को जोड़ना पड़ेगा ना, ना उनके साथ अन्याय होगा। एक मिनट।
ओके, सो हाँ जी, अब देखिए बात ऐसी हुई है, जो निर्माण वन है उसमें क्लासेस नहीं शो हो रही है क्योंकि उसमें स्टडी प्लान और हो गया, लेकिन वो अभी तो पॉसिबल नहीं है। मैंने जो बात करी है वो ये कह रहा है कि कल से क्लासेस आपकी मर्ज हो जाएँगी, ठीक है। ओके, ठीक है, वो कल से होगी, आज से नहीं होगी, ठीक है, अभी तो नहीं। हाँ ओके। <coughs> आपकी यार कई क्लासेस तो मैंने ही नहीं ली हैं, ऐसे कैसे हो जाएगा। अच्छा, तो आपका क्या हुआ था लास्ट क्लास में हम जो पढ़ रहे थे कि सन 1765 में, ठीक है, एक हुई थी भाई इलाहाबाद ट्रीटी या इलाहाबाद संधि हम इसे हम बोलते हैं। ये किसके बीच हुई थी? उस समय का जो मुगल बादशाह हो, नाम मात्र का मुगल बादशाह था, ठीक है, जिसका नाम था शाह आलम द्वितीय और रॉबर्ट क्लाइव के बीच। इस इलाहाबाद ट्रीटी से जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, ध्यान रखिएगा, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को क्या मिल गए थे? दीवानी अधिकार मिल गए थे, दीवानी राइट्स। दीवानी राइट्स कौन से क्षेत्र के मिल गए थे? बंगाल क्षेत्र के मिल गए थे, ठीक है। किसके मिल गए थे? बंगाल। हाँ, ये बक्सर के युद्ध के बाद की बात मैं बता रहा हूँ, ठीक है। अब बंगाल के अधिकार मिल गए थे कि इन्हें केवल क्या करना था <clears throat> कि आपका बंगाल के क्षेत्र में से, अभी आप लोग मेरी बात सुन रहे हो ना सभी लोग?
पहले आप अपनी बातचीत कर लीजिए, ठीक है, फिर हम शुरू करें। फिर मैं, मेरे को लगा शायद बिजी हो। ओके, तो क्या कहते हैं, बंगाल के रीजन में क्या करना है, इनको केवल टैक्स कलेक्ट करना है। अब वो कोई हमारे चाचा मामा ताऊ या फूफा तो थे नहीं, वो तो बाहर से आए हुए थे। तो उन्होंने जैसे मच्छर आपके शरीर में से खून चूसता है ना, उस तरीके से भारतीयों की संपदा को क्या करने लगे, चूसने लगे। इसीलिए दादा भाई नौरोजी ने संपदा का दोहन, ड्रेन ऑफ वेल्थ दिया। अब कोई आपका शोषण करे तो आप उसका विरोध करेंगे। और बिहार तो भाई क्रांतिकारियों की भूमि रही है, बिहार की धरती पे अगर क्रांतिकारी पैदा ना हो, क्योंकि एक बिहारी सौ पे भारी, फिर तो कहावत वो हो जाएगी ना, क्या कहते हैं, आ, सिद्ध नहीं होगी ना। ये है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और ये है दीवानी अधिकार। दीवानी अधिकार यानी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, उस समय का बंगाल, आज का बांग्लादेश, कल पूरा वेस्ट बंगाल, बिहार, उड़ीसा और झारखंड, यहाँ से केवल क्या खेलना है, टैक्स लेना। तो जब शोषण करने लगे, और जाहिर सी बात है अंग्रेज ही शोषण करते थे, तो क्या हुआ इसका, इस दीवानी राइट का, इसका क्या हुआ कि भाई आपका बिहार में, बिहार में जनजातीय आंदोलन, जनजातीय आंदोलन होते हैं, यानी tribal movements tribal movements in Bihar. अब आपसे जो क्वेश्चन इनसे पूछा जाएगा ना कि ट्राइबल मूवमेंट्स बिहार, भाई इनका बिल्कुल पापा जी आप सभी लोगों ने बहुत अच्छे मेरे को विशेष दी, प्रार्थना करी, मेरे पिताजी का स्वास्थ्य ठीक है, आपके भी घर में सभी लोग सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, ठीक है, धन्यवाद। बी इसी आई सी से पहले इलाहाबाद संधि, ठीक है, लेकिन आज काफी बच्चे यहाँ पर नहीं होंगे। एक सेकंड सौम्या मैम क्या बोल रहे हो आप? सर जो पहले की क्लासेस हुई हैं वो तो निर्माणों में नहीं शो हो रही, तो क्या आप कराएँगे क्या? देखिए जिम्मेदारी तो मेरी बनती है वो कराने की, ठीक है, अब वो चाहे बैक हैंड से हुआ हो या ना हुआ हो, वो एक्चुअली जो आपको मैंने आपकी जो क्लासेस छुट्टियाँ थी उसमें से काफ़ी क्लासेस तो मैं नहीं ले पाया था, कुछ व्यक्तिगत कारणों से और कुछ आधिकारिक कारणों से। वो आपका जो है ना प्राचीन भारत और मध्यकालीन भारत का ही भाग बचा हुआ है, और आधुनिक भारत का तो आप मेरे साथ कर ही रहे हैं, ठीक है। बाकी रहा करंट अफेयर, तो करंट अफेयर तो मैं आपको करा ही रहा हूँ।
ठीक है, चलो। तो सबसे पहला जो Bihar में आंदोलन होता, कैमरा बंद कर लेता हूँ क्योंकि <clears throat> फिर लिखने में दिक्कत ना होएगी। तो अब इसके कारण क्या था कि भाई एक तो ये टैक्स बहुत लेते थे और जब जबरन खेती कराते थे, आपकी अफीम की जबरन खेती कराते थे, आदिवासी और आदिवासी जनजातियों में मिशनरी धर्म परिवर्तन कराते, तो इसका बहुत सारा आपका कारण था। तो सबसे पहले जो विद्रोह हुआ उसका नाम है तमाड़ विद्रोह, ठीक है, तमाड़ विद्रोह, अंग्रेजी में इसको बोलते हैं तमाड़ रिवोल्ट, ठीक है। अगर किसी को जानकारी हो तो वो जरूर इसको देना। ये आपका तमाड़ विद्रोह जो हुआ था वो कब हुआ था? ये 1789 से 94 तक हुआ, ठीक है, तमाड़ विद्रोह। और ये आपका किसके बीच हुआ था? ये विद्रोह का संबंध जो है <clears throat> ये आपका जो विद्रोह था तमाड़ लोगों ने करा था, उरा, सॉरी तमाड़ के उवराव, उवराव जाति, ठीक है, उवराव जाति, ओके, बनाम, यानी बनाम का मतलब हो गया वर्सेस, ठीक है, बनाम का मतलब हो गया किसके विरुद्ध, बनाम छोटा नागपुर, छोटा नागपुर के जमींदार, क्योंकि जमींदारों को भाई ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या रखा था, मैं टैक्स कलेक्ट कर दो, और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच ये हुआ था। <clears throat> ये किसके बीच हुआ था? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच ये हो रहा था तमाड़ विद्रोह। कहाँ पे हुआ था, इसका रीजन ध्यान रखिएगा। छोटा नागपुर पठार कहाँ पे पड़ता है ये पता है आपको? अगर इस तरीके से हम भारत का नक्शा बनाए, ये वैसे तो नागपुर आपका महाराष्ट्र में है, लेकिन ये छोटा नागपुर आपका कहाँ पड़ता है आपको पता है? तो ये छोटा नागपुर, ये इधर ना इधर <clears throat> ये इधर, ये छोटा नागपुर पठार है। इसको दो भागों में बांटते हैं, ऊपर हजारीबाग पड़ता है, नीचे रांची पठार पड़ता है। ये शायद नीचे रांची पर, ऊपर नीचे हजारीबाग पड़ता है, ऊपर रांची पठार पड़ता है। <clears throat> अच्छा, इसके बाद जो दूसरा विद्रोह हुआ था, दूसरा है हो विद्रोह, हो रिवोल्ट, हो विद्रोह। देखो विद्रोह में इसके लीडर के बारे में जानकारी होनी चाहिए और इसमें क्या कहता है, और इसके साल के बारे में। तो हो विद्रोह आपका जो हुआ था 1821-22 में हुआ था, ओके। और ये भी आपका टैक्स के विरुद्ध हुआ था, ठीक है, ये भी आपके किसके हुए थे? टैक्स के। ये भी आपका छोटा नागपुर क्षेत्र में हुआ था, छोटा नागपुर, ठीक है, छोटा नागपुर क्षेत्र में होता है, यानी आज के झारखंड में हुआ होगा। और किसके द्वारा हुआ था? ओके, किसके द्वारा किया गया था? ठीक है, किया गया था। तो ये राजा जगन्नाथ सिंह, ठीक है, राजा जगन्नाथ सिंह के द्वारा किया गया था। देखिए अब ये बीपीएससी में आ, देखो आधुनिक, अब सुनिए बात आपकी बिल्कुल सही है रूहान सर, अब ये पार्ट तो झारखंड का हो गया, तो क्या ये अब बीपीएससी में आएगा? इसके प्रश्न का उत्तर मैं ऐसे दे सकता हूँ, अगर आप से मैं पूछूँ कि भाई <clears throat> पूर्ण स्वराज्य की बात जवाहरलाल नेहरू ने कौन से स्थान पर करी थी, तो आप क्या उत्तर दोगे? प्रश्न सिविल सर्विस में भी आता है, एनडीए में भी आता है, सीडीएस में भी आता है। तो पूर्ण स्वराज्य की बात कहाँ पर करी थी पंडित नेहरू ने? कहाँ पे करी थी पूर्ण स्वराज्य की बात सन उन्नीस सौ उनतीस में? लाहौर में करी थी। प्रश्न आता है, अब <laughs> कह सकता है कि लाहौर तो पाकिस्तान में है, कह सकता है लाहौर तो पाकिस्तान में, तो ये अब यूपीएससी में थोड़ी आएगा, बीपीएससी में गया, तो वो चीज है, इतिहास का भाग है, चाहे वो आपसे अलग हो जाए, ठीक है, लेकिन वो रहेगा तो आप ही के ही देश का भाग, ठीक है, चाहे आप अपने परिवार से अलग हो जाओ, लेकिन रहोगे आप अपने परिवार के ही, ठीक है, सिंपल सी चीज यही है सर। आशा करता हूँ आपको ये समझ आ गया होगा जो मैंने आपको बताया, ठीक है। तो आपका हो विद्रोह तीसरे नंबर पर आता है आपका बहुत महत्वपूर्ण कोल विद्रोह। ध्यान रखिएगा, मैंने बीपीएससी में जितने भी प्रश्न देखे हैं इससे संबंधित, वो इनके उस समय काल पर ज्यादा कि कौन से समय काल में होता, तो ये इकतीस बत्तीस में हुआ था। और ये आपका कहाँ पे हुआ था? पलामू। अब ये पलामू कहाँ पर है? पलामू आपका झारखंड में पड़ता है, ठीक है। इसके जो नेतृत्व करता है ये यहाँ पर लिखेगा, ठीक है, नेतृत्व करता यानी लीडर जो थे, नेतृत्व करता जो है इसके, वो कौन कौन थे? इसके नेतृत्व करता था बुद्धो भगत। ये ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन दो बार पूछा गया, बुद्धो भगत कोल विद्रोह के, ठीक है। सिंह राय, सिंह राय, ठीक है, सिंह राय, बुद्धो भगत सिंह राय एवं एवं सुरगा मुंडा, सुरगा मुंडा, ठीक है, ये लिख लिया आप लोगों ने। ठीक है, अभी जिनका है अभी बस यही है, इससे पहले मैं तो कुछ भी नहीं कराया दीप्ति, बस ये है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। इसके बाद आपका अगला विद्रोह जो आता है वो आता है भूमिज विद्रोह। भूमिज चौथे नंबर का जो विद्रोह है भूमिज विद्रोह। ये भूमिज विद्रोह जो है आपका <clears throat> जनजातीय लोगों ने करा था और 1832 में हुआ था। और ये जो है इसके इसके एरिया का मेरे को पता नहीं है, ठीक है, क्योंकि मैंने बड़ी कोशिश भी करी, लेकिन इसका जो नेतृत्व करता है करता, ठीक है, इसके जो नेतृत्व करता है उनका नाम है गंगा <coughs> नारायण। गंगा नारायण, ठीक है। इसके बाद जो सबसे महत्वपूर्ण है संथाल। संथाल एक जनजाति है, ठीक है, संथाल विद्रोह, ये बहुत ही मतलब समझ लीजिएगा अवतार मूवी जो है ना वो इसी संथाल विद्रोह से प्रेरित है। ये जो है आपका कौन से क्षेत्र में होता है? सबसे पहले तो इसकी जो शुरुआत है ये आपका 1855, ध्यान रखिएगा 1855 से 56 तक हुआ। और इसमें यह था कृषकों का उत्पीड़न, वनों पर से जमींदारों द्वारा बेदखली करना, कि जो आपका जनजाति रहती थी उन्हें कह दिया कि भाई यहाँ से जाओ। तो इसके जो नेतृत्व करता है सबसे पहले तो ध्यान रखिएगा, हमारे अभी जो राष्ट्रपति जी है ना वो इसी समाज से शायद संबंध रखते हैं, तो इसके इसके नेतृत्व करता है सिद्धू और कानू मुर्मू थे, ठीक है, सिद्धू और कानू मुर्मू, मुर्मू मैं लिख नहीं रहा हूं, <clears throat> Bhairav, वैसे ये दो नाम याद रखिएगा, सिद्धू और कानू, भैरव एवं <clears throat> चांद। और ये आपका जो था ये कौन कौन सी जगह पे हुआ था? तो वैसे तो ये वीरभूम सिंहभूम में हुआ था जो आपके Bihar में नहीं पड़ते, लेकिन ये भागलपुर के क्षेत्र में भी हुआ था। किसमें हुआ था? ये भागलपुर राजमहल क्षेत्र में होता। कहाँ पे हुआ था? भागलपुर राजमहल <clears throat> राजमहल क्षेत्र में हुआ था, ठीक है। और इसके बाद आपका खैरवार विद्रोह, खैरवार विद्रोह, तो जो खैरवार विद्रोह था <clears throat> ठीक है, खैरवार विद्रोह ये 1870 में हुआ था, खैरवार विद्रोह। और इसके जो खैरवार आंदोलन है, इसके जो नेतृत्व करता है, नेतृत्वकर्ता, ठीक है, इसके नेतृत्वकर्ता का नाम है भागीरथी, भागीरथ, भागीरथ मांझी। जब तक तोड़ेगा नहीं तब तक छोड़ेगा नहीं, ठीक है। ये जो है ना जनजाति मूल्य, <clears throat> ओके, जनजाति मूल्यों पर आधारित था कि भाई उनकी जो एग्जिस्टेंस है उसको खोना। इस खैरवार विद्रोह को, खैरवार विद्रोह को सफा हार विद्रोह भी कहा जाता है, यानी इसका दूसरा नाम है सफाहार विद्रोह, ठीक है। और ये आपका कहाँ पे हुआ था? संथाल परगना में, क्योंकि उस समय आपका जो जिला होता था ना उसे परगना कहा जाता था, ठीक है। तो कहाँ पे हुआ था? संथाल परगना में हुआ था। गंगा नारायण। अच्छा एक बार बताओ, चौदह नवंबर को हम क्या मनाते हैं? चौदह नवंबर को, चौदह नवंबर को हम क्या सेलिब्रेट करते हैं? चिल्ड्रंस डे, बाल दिवस, वेरी गुड। और 26 नवंबर को हम क्या मनाते हैं? 26 नवंबर को, 26 नवंबर, ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर को हम क्या मनाते हैं? संविधान दिवस। वैसे 26 नवंबर को हम एक और दिन मनाते हैं, राष्ट्रीय दुग्ध दिवस, नेशनल मिल्क डे भी मनाते हैं, क्योंकि उस दिन वर्गीज कुरियन जिन जो भारत में श्वेत क्रांति या ऑपरेशन फ्लड जिन्होंने शुरू करा था, या Anand milk union limited, Amul, ठीक है, अमूल का दूध, दही, मक्खन, तो मक्खन तो डेफिनेटली आप लोगों ने खाया होगा अमूल का। <clears throat> तो नेशनल मिल्क डे भारत के पहले शिक्षा मंत्री कौन थे? आभा सिंह जी, लक्ष्मी, कार्तिक, चिरंजीव, संजू, बेबी, शालिनी, कीर्ति, साइबा। भारत के पहले शिक्षा मंत्री कौन थे? Who was the first education minister of India? आज अब्दुल कलाम, अरे हाँ आज तो एपीजे अब्दुल कलाम साहब की पुण्यतिथि है 2015 में। अबुल कलाम आजाद साहब, ठीक है, हाँ नहीं नहीं, अबुल कलाम आज़ाद साहब जो हैं वो क्या कहते हैं, भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे। उनका जन्मदिन मनाते हैं हम 11 नवंबर को, तो वो हम मनाते हैं नेशनल एजुकेशन डे के तौर पे, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस। आप लोगों को मजाक मजाक में मैं चीजें करा रहा हूँ, ठीक है। अच्छा, 15 नवंबर को क्या मनाते हैं? 15 नवंबर को हम क्या मनाते हैं? प्रणाम प्रणाम जय सिंह मैम। 15 नवंबर को हम क्या मनाते हैं? 15 नवंबर से पहले पड़ता 15 अक्टूबर। 15 अक्टूबर को पता क्या मनाते हैं हम? इंटरनेशनल या नेशनल स्टूडेंट डे, क्योंकि अब्दुल एपीजे अब्दुल कलाम साहब का जन्मदिन होता 15 अक्टूबर को। 15 अक्टूबर को एपीजे अब्दुल कलाम साहब का जन्मदिन होता है। खैर मैं बात कर रहा हूँ 15 नवंबर की। 15 नवंबर को हम मनाते हैं राष्ट्रीय जनजाति दिवस। क्यों मनाते हैं राष्ट्रीय जनजाति दिवस? क्योंकि ये जन्म दिवस है भगवान बिरसा मुंडा का। तो मुंडा विद्रोह, अब समझे मैं इतने दिन आपको क्यों याद करा रहा था, कम से कम आपको इस बहाने दिमाग में रहेगा तो रिलेट करके चीजों को। हाँ, राष्ट्रीय जनजाति दिवस, नेशनल ट्राइबल डे, ठीक है, राष्ट्रीय जनजाति दिवस, नेशनल ट्राइबल डे। आपको नेशनल जीके पढ़ा था ना तो मजा कुछ और आता। अरे हाँ, आज तो <clears throat> Jharkhand का स्थापना दिवस भी है। झारखंड भारत का 28वां राज्य बना था। मेरे को तो डेट याद है, जैसे आ, देखो आ, आपका एक नवंबर उन्नीस सौ एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को आपका वो बना था, क्या कहते हैं, नागालैंड बना था, भारत का सोलहवां राज्य। एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हरियाणा भारत का सत्रहवां राज्य। अट्ठारह अप्रैल उन्नीस सौ इकहत्तर को आपका हिमाचल प्रदेश, ठीक है, और ये अठारहवां राज्य था। फिर उन्नीस बीस इक्कीस, इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को त्रिपुरा, मेघालय और आ, त्रिपुरा, मेघालय और मणिपुर बने थे, ठीक है। और फिर आपका 26 अप्रैल को आपका 26 अप्रैल 1975 को सिक्किम बना था बाईसवां राज्य। फिर 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश बने थे। तेईस चौबीस, तेईस मई उन्नीस सौ सतासी को गोवा बना था पच्चीसवां। फिर एक नवंबर को 2000 छत्तीसगढ़ छब्बीसवां राज्य, 9 नवंबर 2000 उत्तराखंड सत्ताईसवां राज्य और 15 नवंबर 2000 में आपका झारखंड अट्ठाईसवां राज्य। फिर 2 जून 2014 को आपका बना था तेलंगाना उनतीसवां राज्य। 31 अक्टूबर 2019 को जम्मू कश्मीर को राज्य का दर्जा हटा दिया गया तो अपना राज्य बन गया वो। ओके, <clears throat> first state आज़ादी के बाद जो बना था वो तो बना था आपका आंध्र प्रदेश भाषा के आधार पर उन्नीस सौ तिरपन में। खैर चलिए, वो एक फजल अली आयोग है, सनी सर से पूछेगा, सनी सर बताएँगे उसके बारे में, ठीक है। हम्म, फजल अली आयोग है वो एक, फिर वो हम लीक सर तो मुंडरा मुंडा विद्रोह <clears throat> इसको ना <clears throat> मुंडा विद्रोह को उलगुलान विद्रोह भी बोलते हैं। ये 1899 में हुआ था <clears throat> और ये आपका कहाँ पे हुआ था? छोटा नागपुर विद्रोह, ठीक है, कहाँ पे हुआ था? छोटा नागपुर में, ठीक है। बिरसा मुंडा ने इसका, उनका बारे में लिखने क्या बताना है कि भाई बिरसा मुंडा ने इसका नेतृत्व करा था। और ये जो आपका था ना, ये शोषण और उत्पीड़न के खिलाफ था, ठीक है। फिर आगे चलकर जो है अंग्रेजों ने इनको बहुत, इनके साथ एक काश्तकारी अधिनियम बनाया जिससे में कहा गया कि इनसे जबरदस्ती काम नहीं कराया जाएगा। <coughs> रूहान, आपने जहां पे भी पढ़ा है ना सर, गलत पढ़ा है। क्या नाम है मिस्टर रूहान, ठीक है, ठीक है, आपने जहां पर भी पढ़ा है वो सर गलत है, 1899 में ही पढ़ा है, ठीक है। चलो उसके बाद आपका अगला जो आता है वो आता है ताना भगत, ठीक है। देखो कुल आपको मैं नौ ही विद्रोह लिखाऊंगा, इसमें से मुंडा विद्रोह सबसे इंपॉर्टेंट है। ताना भगत विद्रोह, ताना भगत विद्रोह 1913-14 में हुआ था, ठीक है। और ये इसमें तीन जनजाति थी, ध्यान रखिएगा, तीन जन जाति, ठीक है। इसमें कितनी थी? तीन जनजातियों ने मिलकर करा था। इसमें तीन जनजाति में उरांव, मुंडा, ठीक है, और संथाल, जिन्होंने अलग अलग अंग्रेज़ों के साथ विद्रोह पहले कर चुके थे, इन तीनों ने मिलकर ये संयुक्त आंदोलन करा था, ठीक है। और ये किसके खिलाफ था? अंग्रेज़ों के खिलाफ था। ज़ाहिर सी बात है कि लगा, इन्होंने कहा था कि हम लगान नहीं देंगे, ओके, मनुष्य में बराबर का अधिकार हो, लेकिन अंग्रेज़ तब तक शक्तिशाली हो चुके थे और उन्होंने इसको दबा दिया था, ठीक है, उसमें इसको क्या करा था? दबा दिया था। ओके, तो ये आपके प्रमुख विद्रोह थे आपके, जो मैंने आपको कराए। अब इस विद्रोह के बाद जब पलासी का युद्ध हुआ था, पलासी का युद्ध कौन से सन में हुआ था? ठीक है, <clears throat> अच्छा 1913-14, सॉरी मैंने गलती से मतलब <clears throat> थोड़ा अभी नाक बंद है ना तो दिमाग भी बंद रहता थोड़ा सा। अच्छा ये एक बार बताओ, अगर मैं आपकी बात ना सुनूं और अपना पढ़ाता चला जाऊँ, आप यहाँ पे मैं से आपकी चैट भी मैं प्राइवेट कर दूँ, ठीक है, आपकी चैट भी मैं प्राइवेट कर दूँ और मैं बस पढ़ाता चला जाऊँ, आप कह रहे हो सर समझ नहीं आया, बैक कर दो प्लीज़, ये क्या है वो क्या है, तो आप लोग मेरा विद्रोह करोगे? मतलब अच्छा काढ़ा जी मैम लेंगे बिल्कुल, <clears throat> विद्रोह करोगे ना बिल्कुल। तो <clears throat> सत्रह सौ सत्तावन में आपका जब पलासी का युद्ध हुआ तो अंग्रेजों ने भारत पर कब्जा कर लिया था एक तरीके से। सत्रह सौ सत्तावन से अठारह सौ सत्तावन तक <clears throat> भारतीयों का शोषण होता रहा। पहली बात तो भारतीयों को पता ही नहीं था वो गुलाम हो चुके हैं। और फिर आग फूटती है, सभी भारतीयों का गुस्सा एक साथ निकलता है, ठीक है, आग फूटती है, सभी भारतीयों का एक साथ गुस्सा निकलता है, जो कि हम पढ़ते हैं the revolt, the revolt of 1857, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह, दी रिवोल्ट ऑफ 1857। एक सेकंड, जया मैम क्या कह रहे हो?
भागी पा, प्लासी के युद्ध को यार भागीरथी का युद्ध भी बोला जाता है यार शायद। अ, मैं एक बार चेक कर लेता हूँ पलासी के युद्ध को भागीरथी का युद्ध तो नहीं कहते, पलासी। हाँ, पलासी का युद्ध को भागीरथी का युद्ध भी बोलते हैं। हाँ आ गया, क्योंकि कोलकाता में ना हुगली नदी को भागीरथी बोला जाता है। नहीं नहीं गर्विता मैम नहीं। <clears throat> ठीक है ठीक है ठीक है, नहीं टीचर को गुस्सा नहीं करना चाहिए, ऑनलाइन में तो नहीं करना चाहिए, उन्हें भी समझना चाहिए। <clears throat> देखो ऑफलाइन में तो नहीं कर पाएँगे। ऑफ आप आपको अगर मैं ऑफलाइन पढ़ा रहा होता ना तो आप इतने क्वेश्चन भी नहीं करते मेरे से, ठीक है। ऑफलाइन में एक अलग होता है, ऑनलाइन में क्या होता है ना, एक हमारे अंदर खुजली या कीड़ा कह लो जो भी कुछ हो, टाइप करने का बड़ा होता है, मानो या ना मानो, मेरे अंदर भी आपके अंदर भी है, मान लो। तो हम चीज ना इसी वजह से वो करते रहते हैं, ठीक है। तो इसी वजह से है। तो ये जब मैं ऑनलाइन टीचिंग में आया था तो शुरू शुरू में फिर मेरे को बात समझ में आई कि अगर ये नहीं पूछेंगे ना, ये नहीं करेंगे तो फिर ये बोर हो। तो आपको एंगेज करने के लिए मैं आपके जवानों का बोलता रहता हूँ, ठीक है। <clears throat> पलाश, यस, आकाश उपाध्याय, आपने मेरी तरह गूगल करके देख लिया। <laughs> आयुष सर ठीक है, थोड़ा सा डांट वगैरह भी जरूरी होती है, खट्टा मीठा नमकीन कड़वा सब चीज जरूरी है। <clears throat> एंजेला साइड वर्जन है आकाश उपाध्याय, बहुत बढ़िया। चलो अब एक बार बताओ, ये रिवोल्ट के कारण क्या थे, आखिर ऐसा क्या हुआ कि सत्रह सौ सत्तावन तक मतलब सो रहे थे क्या हम? उसके कई सारे कारण थे, ठीक है। अब पहले कारण समझ लो तभी आप लोगों को, वैसे आप लोगों को सन्नी सर ने पढ़ा दिया है क्या ये अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह, या अभी भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन ही पढ़ रहे हो? चलो जिन्होंने पढ़ा दिया बहुत बढ़िया। देखो इसके कई सारे ना कॉजेज थे, कॉजेज को हम बोलते हैं कारण, कि भाई ये अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ क्यों। तो देखो सबसे पहले तो था मुगलों का पतन, ठीक है, मुगलों का पतन यानी डिक्लाइन ऑफ मुगल।
प्रकृति का नियम है ये, ध्यान रखिएगा। कोई अगर अमीर है वो गरीब होता है, फिर अमीर होता है, फिर ऐसे ऐसे जाता है। ये प्रकृति का नियम है। जो आज गरीब है उसकी अगली जनरेशन अमीर होगी, वो उससे ज्यादा अमीर होगी। जब वो एक उस पर पहुँच जाएँगे ना तो फिर वो नीचे गिर जाएँगे, ठीक है। फिर आपका दूसरा था मुगलों के पतन के अलावा राजनीतिक कारण। राजनीतिक कारण यानी राजनीतिक कारण में आपका क्या था? पहला था राज्य हड़प नीति। राज्य हड़प नीति 1848 में आई थी और इस नीति के तहत ना, इस नीति के तहत जिस भी राजा की खुद की संतान नहीं है, जिस भी राजा की खुद की संतान नहीं है, उसको क्या कर लिया जाता था, उसको उसके साम्राज्य को ब्रिटिशर अपने उसमें मिला लेते थे। तो ऐसे ही भाई सबसे पहले आपका किसको मिलाया था? सबसे पहले 1848 में सतारा, सतारा के बाद जैतपुर, जैतपुर के बाद उदयपुर, उदयपुर के बाद झांसी, झांसी के बाद नागपुर, ठीक है। हाँ, तो आपका सबसे पहले देखो, अगर कभी क्वेश्चन है राज्य हड़प नीति किस पे लगी, तो सतारा पे लगी। अब अवध जो था, अवध का राजा का खुद का संतान था, तो अवध का विलय अंग्रेज एक षड्यंत्र करके कर लेता है कि तेरे से एडमिनिस्ट्रेशन प्रशासन अच्छा नहीं कर चल रहा है, तो अवध को मिला लेते हैं। अवध एक बहुत ही अच्छा रीजन था क्योंकि गंगा यमुना का क्षेत्र पड़ता था, कृषि ज्यादा होती थी, टैक्स ज्यादा मिल सकता था, तो अवध को मिला देता है और नवाब को भगा देता है कि भाग जाए यहाँ से। वो बेचारा बंगाल चला जाता। तो वो मैं बंगाल बता रहा था ना, कोलकाता की बिरयानी में आलू खाने को मिलते हैं, वो इसी 1856 के बाद की कहानी है वो। आखिरी नवाब, आखिरी पेशवा जो थे उनका नाम था बालाजी बा, सॉरी उनका नाम था बाजीराव सेकंड। फर्स्ट तो मस्तानी वाले थे, सेकंड जो थे वो अंग्रेजों के सामने घुटने टेक देते हैं और एक वो करते हैं बसई की संधि सन 1802 में। सुनते रहो मेरी बात। अब बसई की संधि 1802 में करते हैं तो अंग्रेज कहता है कि ये महाराष्ट्र का सारा रीजन हमारा, अब तुम जाओ कानपुर, ठीक है, कानपुर में रहो, हम तुम्हें पेंशन देते रहेंगे। उनकी डेथ हो जाती है। उनका दत्तक पुत्र होता है जिसका नाम होता है नाना साहब। अब नाना साहब अडॉप्टेड सन होता है, अंग्रेज कहते हैं ये तो अडॉप्टेड सन है, ऐसा कहूँ पेंशन देना। तो नाना करते प्यार तुम्ही से कर बैठे हैं, <laughs> सॉरी गाना निकल गया, नाना साहब, ठीक है, नाना साहब की पेंशन, ठीक है, नाना साहब की पेंशन, पेंशन बंद, ठीक है, नाना साहब की पेंशन बंद कर दी।
तो ये तो हो गए राजनीतिक कारण। राज्य हड़प नीति की वजह से झांसी, अवध की वजह से बेगम हजरत महल और न नाना साहब की वजह से कानपुर आपका उसमें आया। अब इसके कुछ सामाजिक कारण भी थे। सामाजिक कारण, क्योंकि किसानों ने भी इसमें भाग लिया था। किसानों ने भी इसमें क्या लिया था? भाग लिया था। ठीक है? किसानों ने क्यों भाग लिया था? उसका कारण ये था, भाई अंग्रेज़ ना भू राजस्व लेते थे, क्योंकि उस समय इंडिया में इंडस्ट्री तो होती नहीं थी, ठीक है? ओके, इंडिया में इंडस्ट्री तो होती नहीं थी। इंडिया में उस समय क्या होता था? कृषि तो थी, और बचपन से पढ़ता आ रहा हूँ मैं, भारत एक कृषि प्रधान देश है। तो सबसे पहले अंग्रेज़ क्या करते हैं भाई, सत्रह सौ तिरानवे में लॉर्ड कॉर्नवालिस, लिख लो, लॉर्ड कॉर्नवालिस क्या लाता है, एक भू राजस्व व्यवस्था लाता है, स्थायी बंदोबस्त बंगाल के क्षेत्र में, बंदोबस्त, स्थायी बंदोबस्त। ये स्थायी बंदोबस्त जो था, इसे अंग्रेजी में बोलते हैं परमानेंट सेटलमेंट, ठीक है? इसको क्या बोलते हैं? परमानेंट सेटलमेंट। देखिए ये क्लास नोटिफिकेशन वगैरह जो <coughs> सॉरी, ये जो क्लास नोटिफिकेशन है ना, या ये मेरे क्या कहता है कार्य क्षेत्र से बाहर की चीज है, ये टेक्निकल चीज है। इसके बारे में तो आप ऐप पे अपने सेटिंग्स को चेक करें। हाँ, 1793, सत्रह सौ तिरानवे, ठीक है। और कौन लाया था? लॉर्ड कॉर्नवालिस। कहाँ पे लाया था? बंगाल वाले क्षेत्र में। इसमें पता है जमींदारों को 10 से 30 साल तक के लिए पट्टा दिया जाता था, कॉन्ट्रैक्ट दिया जाता था कि हम आपसे टैक्स लेंगे, आपको टैक्स कलेक्ट करके हमें देना है इस एरिया का, अपने एरिया का। किसानों की जमीन होती नहीं थी, पता है। किसान अगर 100 किलो अनाज उगाता था तो 89 केजी टैक्स के रूप में देता था, 89 परसेंट, नवासी प्रतिशत टैक्स। एक परसेंट जमींदार रखता था क्योंकि उसकी जमीन होती थी। ओके, और भाई दस परसेंट किसान, और किसान का दस परसेंट में गुजारा नहीं चलता था, तो वो जो वो नहीं होते ब्याज पे जो पैसे देते थे, जिन्हें साहूकार मनी लेंडर्स बोलते हैं, उनके पास जाते थे। और फिर वो ब्याज के चक्रव्यूह में ऐसा फंसते थे कि दादा का लिया हुआ उधार पोता उतार रहा होता था। तो जब ये आंदोलन हुआ था अठारह सौ सत्तावन का, तो किसानों ने सबसे पहले इन साहूकारों के बही खाते जला दिए थे।
इन <clears throat> साहूकारों के बही खाते जलाए थे। तो स्थायी बंदोबस्त, ये लॉर्ड कॉर्नवालिस है ना, इसे भारत में सिविल सेवा का जनक कहा जाता है, ये लिख लो। क्या कहा जाता है? भारत में सिविल सेवा का जनक। क्यों कहा जाता है इसे भारत में सिविल सेवा का जनक? क्योंकि इसने इस टैक्स को कलेक्ट करने के लिए कलेक्टर का पद बनाया था, तो इसे भारत में सिविल सेवा का जनक भी कहा जाता है। फिर आपका 1820 में अंग्रेज मद्रास में एक और लाते हैं रैयतवाड़ी प्रणाली या रैयतवाड़ी सिस्टम। इसमें क्या था, इसमें डायरेक्ट किसान, क्योंकि इसमें जो रैयतवाड़ी प्रणाली, रैयतवारी वा, वारी <clears throat> आर वाई ओ टी, रैयतवाड़ी लिखेगा आप, <clears throat> डब्ल्यू ए आर वाई। रैयत का मतलब होता है अरबी भाषा में जमीन। मद्रास में ये आ, ये सर थॉमस मुनरो और कैप्टन रीड ने, सर थॉमस मुनरो और कैप्टन रीड ने आपका शुरू करा था मद्रास में। इसमें डायरेक्ट किसान से ही लिया जाता था टैक्स, क्योंकि किसान के पास ही क्या होता था, भूमि का अधिकार होता था। इसमें लिया जाता था साढ़े छियासठ परसेंट, यानी दो तिहाई टैक्स लिया जाता था। कितना लिया जाता था? दो तिहाई। और फिर 1822 में आपका आता है महलवाड़ी सिस्टम, महलवाड़ी प्रणाली, ये आपका बंबई में थी, ठीक है। रैयत मीन्स मेरे ख्याल से जमीन का टुकड़ा होता था, किसान भी होता होगा। मैं मैंने तो रैयत शायद जमीन का टुकड़ा पड़ा है, चेक कर लूंगा एक बार। कलर चेंज, अच्छा रुक जाओ एक सेकंड। परमानेंट सेटलमेंट, स्थायी बंदोबस्त। रैयत वारी सिस्टम 1822, <clears throat> महलवाड़ी सिस्टम, ये हॉल्ट मैकेल्जी लाया था महलवाड़ी सिस्टम। ये महलवाड़ी सिस्टम आपका कहाँ पर आया था? बंबई में लाया गया था, ठीक है। क्या कहाँ लाया गया था? बंबई में इसको लाया गया था। सिस्टम से मेरे को एलविश यादव की याद आती है, सिस्टम।
ओके तो महलवाड़ी सिस्टम। ओके अच्छा जी हाँ ज़मीन के ऑनर को बोलते होंगे सॉरी मेरे को ध्यान नहीं। तो ये हॉल्ट मैकेंजी लाया था और ये हॉल्ट मैकेंजी जो था, इसमें ये था कि ढाई सौ से लेके ये मेरे ख्याल से मिनिमम मिनिमम था, मिनिमम ढाई सौ गाँव का एक महल, एक ग्रुप होता था, ठीक है? और उस पूरे महल से जितनी भी उनकी उपज या जितनी भी उनकी पैदावार होती थी, उसका उन्होंने आ, क्या लेना था पचास प्रतिशत टैक्स देते थे। तो ये तो हो गया आपका लैंड रेवेन्यू, ठीक है? ये तो आपका हो गया लैंड रेवेन्यू, जिसकी वजह से किसान, ओके, यहाँ पर जो राजा महाराजा वो अंग्रेज़ों के खिलाफ, यहाँ पर किसान। अब आम जनता को भी तो ये जितने भी नेता हैं ये आजकल जीत क्यों नहीं पा रहे हैं? चाहे यूपी में अखिलेश यादव हो, आपके उधर Bihar में दो पार्टियाँ हैं, एक तो जदयू और एक आरजेडी, ये क्यों नहीं जीत पा रहे? क्योंकि इन्हें आम आदमी का सपोर्ट ही नहीं है, गरीब जनता का सपोर्ट ही नहीं है। <clears throat> तो जब तक जनता नहीं जुड़ती तब तक जनता जनार्दन इसीलिए बोला जाता है। <clears throat> तो क्या होता है आपका, अंग्रेज़ कुछ सुधार के काम करते हैं, लेकिन कुछ लोगों को लगता है कि ये बड़े खराब काम कर रहे हैं। जैसे अठारह में लॉर्ड विलियम बेंटिक एक कानून लाता है, रेगुलेशन सत्रह, रोमन में लिखना सत्रह ऐसे, रोमन में लिखना सत्रह ऐसे, रेगुलेशन सत्रह, अठारह सौ सती system abolished, sati system abolished, सती प्रथा का अंत कर देता है, ठीक है, सती प्रथा का अंत कर देता है। फिर अठारह सौ चौवन में लॉर्ड डलहौजी ईश्वर चंद्र विद्यासागर के आग्रह पर विडो री मैरिज, मतलब आदमी कितनी, हम मुसलमानों को कहते हैं कि वो चार शादी कर सकते हैं, जितनी भी हिंदू लड़के हैं ना, डॉक्टर अंबेडकर की कहीं मूर्ति मिले पैर छू ले करो यूँ ऐसे करके, क्योंकि हमारे हिंदू धर्म में तो था ही नहीं ये चार रख सकते हो या कितनी रख सकते हो, ठीक है। आज की डेट में तो श्री रामचंद्र जी की दुहाई देते हैं हम, ठीक है, लेकिन उसका असली मकसद क्या है कि जो हमारा हिंदू मैरिज एक्ट है ना, उसमें एक मैरिज ही क्या रखी है। आप अपने परिवार में ही देख लो, ज्यादा दूर क्यों जा रहे हो, अपने दादा परदादा में जाओ, दादा परदादा या परनाना, दो दादी कहीं ना कहीं आपको मिलेंगी, दो दादी या दो नानी डेफिनेटली मिलेंगी। <clears throat> ओके, तो यहाँ पर मैं क्या लिख रहा था, विडो रीमैरिज एक्ट।
तो अठारह में आपका क्या आता है? विडो री मैरिज एक्ट, विधवा पुनर्विवाह कानून। अब ये तो और <clears throat> वो लगता है कि भाई हमारे समाज के साथ छेड़छाड़ हो रही है। जैसे अभी इंडिया में अभी और बवाल होना बाकी है, अभी आ रहा है <clears throat> समान नागरिक संहिता, यूनिफॉर्म सिविल कोड, नाम सुना है इसके बारे में? <clears throat> जैसे अभी अभी देखना ना अमित कुमार, अभी यूनिफॉर्म सिविल कोड आ रहा है। अब वो गवर्नमेंट अच्छा सोच के ला रही है, लेकिन देखिए इसका बवाल कितना होगा। और वो वैसे इंडिया में ना ना मुश्किल भी है उसे करना, क्योंकि भारत विविधताओं का देश है। <clears throat> हाँ इस पे बवाल होगा, पक्का होगा। और ये जो दो राहु केतु है ना हमारे, <laughs> ठीक है, मैं राहु केतु बोलता हूँ भगवान जी माफ़ करो, प्रधानमंत्री जी है और गृह मंत्री, लेकिन ये कईयों की गतिमति बोरा देते हैं जब गोवा में ऑलरेडी है वहाँ, इसलिए वहाँ सारे पढ़े लिखे हैं। <clears throat> ज़्यादा पढ़ा लिखा होने से ना आदमी इमोशनल कम हो जाता है। इसलिए शहरों में आप देखोगे ना तो आपस में बैर बहुत है। और जितना आदमी कम पढ़ा लिखा रहता उतना वो इमोशनल होता है। गोवा वैसे पुर्तगालियों के अंतर्गत था। एक बार हम गए थे वैसे गोवा दुनिया, तुम कभी मत जाना गोवा घूमने, मैं गया हूँ। कुछ नहीं करना वहाँ पे, बस जगह जगह आपको दुकान में बियर मिल गई, चलो बियर पी ली, समुद्र किनारे बैठ कर बियर, काले हो जाओगे। और नौ की चीज सौ में। घूमने जाना है तो आप जाइएगा केरला, अच्छी जगह है, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, लेकिन उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश बारिश में मत जाना बस। कहीं बाबा अपने पास ही रख लें कि हाँ भाई आजा, आज तू मेरे पास ही है, ठीक है, अब मेरे पास ही रह। ठीक है हम्म। खैर, बाइक कौन सी पसंद है आप लोगों को? <laughs> अरे कुछ बजे दे। हाँ। Jawa hmm. Bullet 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 हाँ बुलेट में भी पहले तो एक ही बुलेट आती थी, आज मैं, मैं बुलेट बाइक परचेज करने मेरे पास मैचेस में हुआ है तो मैंने कहा जाके देखता हूँ। ओ भाई साहब उसमें भी इतने वर्जन हो गए। अच्छा बुलेट के उसमें पता क्या लिखा रहता है उसके, built like a gun ride like a bullet, तो ऐसा क्यों लिखा रहता है यार?
हम्म। पा- अच्छा, वो बुलेट इसलिए होता है ना क्योंकि जो एनफील्ड है ना, अठारह में ना ये राइफल बनाती थी, ठीक है। अठारह में राइफल बनाती थी जिसको एनफील्ड राइफल के नाम से हम जानते थे। देखो कोई मशहूर व्यक्ति कह गया है कि भाई <clears throat> पता नहीं कोई विद्वान व्यक्ति कह गया है कि जो धर्म है ना वो लोगों की अफीम होती है। और देखो आज की राजनीति भी अफीम के चक्कर में। एक जनवरी से, एक जनवरी 2024 से आप सुनिएगा, मैं अभी बता रहा हूँ, आज मैं भगवान भोलेनाथ, राम जी, हनुमान जी, इन सब की बहुत पूजा करता हूँ, लेकिन एक चीज मैं बताऊँ, एक जनवरी से आप देखिएगा जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, और जब तक चुनाव नहीं हो जाएगा जय श्री राम चलता ही रहेगा, क्योंकि राम मंदिर का उद्घाटन होगा, ठीक है, मतलब उसकी होगा। <clears throat> तो वो एक्चुअली वो राजनीतिक पॉइंट ऑफ व्यू से होगा, चलो भक्ति कर रहे हैं ठीक है, मैं उसको बिल्कुल उसमें वो नहीं कर रहा, लेकिन उसका जो रियल पर्पस है वो यही होगा। वो अभी क्यों नहीं हुआ, ठीक है, वो धीरे धीरे उसे अग्नि को मतलब जो कहते हैं ना आग को सुलगा रहा कि सही टाइम पे इसको बिल्कुल एकदम तेज करेंगे। अच्छा एक बात बताओ, ये जो आप बंदूक देख रहे हो उस समय तो जैसे तो आज की डेट में होते हैं, मैगजीन डाली, कॉक करा और ठा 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 ऐसे चला दी। उस समय ऐसे नहीं होता था। उस समय ऐसे बुलेट आती थी, बुलेट में ऐसा होता था, यहाँ पर आपका चर्बी की परत होती थी, नीचे छर्रा होता था, बुलेट होती थी और फिर मसाला होता था। तो इस- ऐसे ऐसे चर्बी की परत को निकालते थे, क्यों? क्योंकि ताकि मसाले में नमी ना पहुँचे। और फिर इसको ना ऐसे बंदूक की नाल में डालते थे, ठीक है, ठीक है, बंदूक की नाल में ऐसे डालते थे और फिर ऐसे कूट के चलाते थे। अब एक बात बताओ, चर्बी केवल दो जानवरों में होती है, एक तो पिग जिसे हम वराहा बोलते हैं, ठीक है, शूकर भी बोलते हैं, और बैल, गाय, भैंस जो भी बोल लो, ठीक है, उसमें होती है। बकरे, मुर्गे में तो इतनी होती नहीं है। हाँ होती है तो औरों में चर्बी, शेर में बहुत होती है, हाथी में बहुत होती है, गेंडे में बहुत होती है, लेकिन उनसे ले कौन, ठीक है। तो ये चर्बी उपयोग की जाती थी। अब उस समय अंग्रेजी सेना में दोनों सैनिक थे, हिंदू और मुस्लिम। हिंदुओं के लिए जो गाय है वो पवित्र स्थान माँ का दर्जा रखती है, ठीक है, और इस्लाम में तो उसको बिल्कुल ही नाम लेना भी उसको गुनाह माना जाता है, तो धर्म भ्रष्ट हो रहा था। तो आज के तो हम सब हरामी हैं, ठीक है, मैं बता रहा हूँ सीरियस, मेरा कई मुस्लिम फ्रेंड है, वो रोज शाम को अरे आज बैठते हैं ना यार, मैंने कहा साले तेरा धर्म भ्रष्ट हो जाकर कोई बात नहीं, होता था, टेंशन हो रही है। मतलब आज की डेट में तो ये इस स्तर तक हमारा पहुँच चुका है। <clears throat> बैरकपुर छावनी से हुआ था, तो वो विद्रोह का कारण ही तो ये था, ठीक है। तो जो इसका तात्कालिक कारण था, जो इसका इमीडिएट इफ़ेक्ट था, वो क्या था आपका? चर्बीयुक्त कारतूसों का प्रयोग। तो ये मैंने आपको विद्रोह के कारण बताए। तो अब आपको ये समझ आ गई बात कि विद्रोह की शुरुआत क्यों हुई, क्योंकि जो कुंवर सिंह का रोल था ना, उसके लिए मेरे को ये सारी चीज समझानी बहुत जरूरी थी। मतलब समझिएगा, जैसे आपका बड़ा भाई है या आपकी बड़ी बहन है, ठीक है, वैसे मैं सबसे बड़ा हूँ घर में, हमारी कोई इज्जत नहीं होती बड़ों की, ठीक है, क्योंकि छोटे ज्यादा लाडले होते हैं, लेकिन हम छोटों को ना काफी शोषण करते रहते हैं, उन्हें दबाते हैं, उन्हें बस एक पॉइंट चाहिए, मम्मी का आ गया, पापा का आ गया, ये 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 कर दे, मतलब वही तत्कालिक कारण उनको मिल गया था और उन्होंने विद्रोह की शुरुआत। सैनिकों ने करा तो राजा महाराजा कूद पड़े, राजा महाराजा ने करा तो किसान वगैरह कूद पड़े, तो एक के पीछे एक। असफल होने का कारण भी यही था। असफल होने का कारण यूँ था क्योंकि किसी को पता ही नहीं था विद्रोह हम कर क्यों रहे हैं, क्योंकि उस समय आजादी के लिए तो विद्रोह हम नहीं कर रहे थे, ठीक है। आज के उस उसमें हम, क्योंकि राष्ट्रवाद, भारत एक देश है, ये तो सभी ने कल्पना ही नहीं करी थी। बस ये था कि अंग्रेजों को मारना है, मेरी पेंशन बंद कर दी, मेरी झांसी ले ली, मेरा लखनऊ ले लिया, मेरा टैक्स बढ़ा दिया, विधवा पुनर्विवाह कानून लिया, तो उसकी कमी थी। लीडरशिप अच्छी नहीं थी, लीडरशिप थी नहीं। दोनों का कॉमन ऑब्जेक्ट है। आप और मैं पढ़ क्यों रहे हैं? क्योंकि हमें पता है कि मैं Bihar के लिए पढ़ा रहा हूँ, आप Bihar के एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं, तो कॉमन ऑब्जेक्टिव तो है ना। <clears throat> कॉमन ऑब्जेक्टिव ही नहीं होगा, यानी एक गोल ही नहीं होगा, तो फिर कहाँ से यूनिटी होगी। तो आशा करता हूँ आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी। वैसे मैंने टीचर्स अड्डा पे पढ़ाना शुरू कर दिया है, सुबह नौ बजे करंट अफेयर्स लेता हूँ और साथ साथ जीके के क्वेश्चंस भी कराता हूँ। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं कल आपसे। Bye bye, thank you very much. Feedback जरूर भरिएगा। God bless you. <coughs>